What's up guys, welcome to my channel. तो आज आपको मैं सिखाऊंगी squareroot फाइंड करना primefactorization method से। तो हमने फाइंड करना है 324 का squareroot. तो square root of 324, तो इसका हमने squareroot ले लिया। अब primefactorization method से करना है तो यहाँ पे बना लेंगे हम इसके primefactors. तो 324 लास्ट डिजिट 0 2 4 6 8 हो तो हम मतलब 2 के टेबल में कर सकते हैं इसको। तो टू वन ज़ार टू, लेकिन यहाँ 3 है, एक बच्चा यहाँ आ गया 12 बन गया, टू सिक्स आर ट्वेल्व, फिर 4 है तो टू टू ज़ार फोर। अगेन अगर इसको 2 के टेबल में करें हम तो 2 के टेबल में कर लें तो टू एट ज़ार सिक्सटीन हो जाएगा और टू वन ज़ार टू। अब लास्ट डिजिट 1 है, 2 के टेबल में तो नहीं हो सकता, 3 के टेबल में कर लेंगे। थ्री टू ज़ार सिक्स, थ्री टू ज़ार सिक्स, यहाँ कितना रह गया 2, यहाँ आ गया थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन। अगेन 3 के टेबल में कर सकते हैं, थ्री नाइन ज़ार ट्वेंटी सेवन और थ्री थ्री ज़ार नाइन। फिर 3 के टेबल में करें तो थ्री वन ज़ार थ्री। तो ये जो इसके फैक्टर्स बन गए हैं सारे, अब इनको यहाँ पे squareroot के अंदर लिख लेंगे इन तमाम फैक्टर्स को। तो 2 कितनी दफ़ा है, 2 टाइम है, तो यहाँ पे 2 टाइम 2 लिख लिया है। फिर इसके बाद 3 देखें, 1 2 3 4, 4 टाइम है तो 4 टाइम यहाँ पे 3 लिख लेंगे। अब यहाँ पे ये जो नंबर्स हैं इनको पेयर की फॉर्म में भी लिखा जा सकता है। ये 2 का स्क्वायर, ये 3 का स्क्वायर और ये 3 का स्क्वायर। तो इसको लिख सकते हैं 2 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर और ये भी 3 का स्क्वायर। और squareroot की वैल्यू वन ओवर टू होती है, तो उनसे ये तमाम 2 हो गए कैंसिल आउट, ख़त्म। तो यहाँ पे बाकी जो वैल्यूज़ बची ये आ गई 2 मल्टीप्लाई 3 मल्टीप्लाई 3, थ्री टू ज़ार सिक्स, सिक्स थ्री ज़ार एटीन। तो इसका आंसर क्या आ गया 18। It means three square root of 324 is 18। इसका squareroot कितना होगा 18 बाय primefactorization method.